Hi friends, this is Mayur, you watching BEYOND BOLLYWOOD PLUS. आज हम बात करेंगे Tiger 3 को लेके एक कंट्रोवर्सी इरप्ट हो चुकी है। अब ये क्या है, इस पे बात करने से पहले you know the drill by now. इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए, subscribe to my channel and above all if you like our content notification bell दबाना मत भूलिएगा। Uh, Salman Khan की Tiger 3 दिवाली 12 नवंबर को रिलीज हुई थी। फिल्म box office पे अच्छा कर रही है, लेकिन साथ ही साथ फिल्म में कुछ ऐसी चीज दिखाई है जिसको लेके एक फिल्म के there is a controversy around the film और कुछ सर्कल्स में ऐसा कहा जा रहा है, खासकर ऑब्वियसली सोशल मीडिया के सर्कल में, कि ये फिल्म शायद एक pro-Pakistan फिल्म है। अब क्या वाकई ये सच है? खैर इस पे बात करूँ आज हम करेंगे। दोस्तों, अगर आप टाइगर फ्रेंचाइज का इतिहास जो देखें इस फ्रेंचाइज का, कि शुरू में ऑब्वियसली जो मेन कैरेक्टर है टाइगर Salman Khan, और फिर जो पैरेलल लीड है जिसके अंदर है Pakistani agent Zoya played by Katrina Kaif, और टाइगर एक टाइगर में तो खैर शुरू में ये एक दूसरे के अगेंस्ट रहते हैं, लेकिन फिर आगे जाके इनके बीच इश्क हो जाता है। और सेकंड टाइगर 2 जो अली अब्बास जफर ने डायरेक्ट की थी वो 2017 में आई थी। वहां तो इंडियन पाकिस्तानी एजेंट मिलके ये जो obviously this was based on the true hostage crisis in Iraq, जिसके अंदर इंडियन एजेंट पाकिस्तानी एजेंट मिलके द नर्सेज जो held Indian nurses, Pakistani nurses and Bangladeshi nurses वो है held captive by ISIS in Iraq, Syria. तो वहाँ Tiger 2 की तो वह कहानी थी। अब Tiger 3 की अगर आप देखें, यहाँ पे मैं कहूँगा जो प्रोड्यूसर है Yrf, उसका हमेशा से प्रयास रहा है कि even through this spy action thriller ये कोई जिंगोइस्टिक फिल्म ना हो और ऐसा ना हो कि हम पूरे Pakistan को एक विलन बता दें, चाहे वो टाइगर फ्रेंचाइज हो या फिर पठान में भी अगर आप देखें तो अंतकाल जो विलन रहता है वो हमेशा Pakistan की आर्मी है, उसकी आर्म फोर्सेस, उसकी I S powerful intelligence agency ISI, और जाहिर है जो उसके वास्ट टेरर नेटवर्क है। तो Yrf की हमेशा से कोशिश रही है कि not to demonise entire Pakistan, जो कि मेरे ख्याल से even from a cinematic point of view it is nothing bad. You know obviously जो रियल दुश्मन इंडिया Pakistan के बीच में कॉन्फ्लिक्ट है वो है आतंक, विच इज ऑब्वियसली जिसके जो मास्टर्स है वो है Pakistan की military dictatorship and you know और जो उनकी इंटेल नेटवर्क है, है ISI. खैर Tiger 3 में, Tiger 3 की शुरुआत में कहूँगा कि अक्सर जो जोया और tiger Indian raw agent and Pakistani ISI agent, उनके बीच में जो इश्क मोहब्बत है, इस ये वास्तविक जीवन में तो शायद संभव नहीं, लेकिन इस चीज़ को लेके ऑब्वियसली कुछ खटास रहती थी दर्शकों में, you know specially on India side. और यू नो उसे तो खैर हम यही कहते थे कि भैया ये तो सिर्फ एक फिक्शन है, यू नो एक मनगढ़ंत कहानी है। बट Tiger 3 की शुरुआत में कुछ ऐसा है कि जोया के कैरेक्टर को लेके काफ़ी शक है, एंड तब शायद लोगों को लगता है, दर्शकों को, कि शायद आखिरकार शायद Yrf you know is trying to correct its earlier mistake और शुड आई से कि uh, जो करंट इंडिया में जो सोशल पॉलिटिकल माहौल है which to be honest both the side जो इंडिया Pakistan के पॉलिटिकल रिलेशनशिप है they are perhaps at an all time low and obviously दोनों मुल्कों में तो खैर ओपनली पब्लिकली तो कोई बात नहीं होती है। तो, तो इनिशियली तो ऐसा लग रहा है कि शायद Yrf is playing to I would say to the gallery is trying to tap into the current Indo Pakistan social political environment which obviously is very antagonistic towards each other और सब ऐसा लगता है कि शायद जोया का जो असली रूप है वो हमें देखने को मिलेगा। लेकिन जैसे ये फ़िल्म आगे बढ़ती है तब पता हमें पता चलता है कि क्यों जोया का कुछ ऐसा बिहेवियर था। खैर एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा कि इस वीडियो में आपको कुछ स्पॉइलर अलर्ट हम देने वाले हैं। तो यदि आपने Tiger 3 नहीं देखी है और अगर आपका मन है कि आप इस वीडियो से डिसकंटिन्यू करना चाहें तो you are more than welcome. लेकिन ऑब्वियसली जिन्होंने Tiger 3 देख चुकी है मैं उम्मीद करता हूँ कि वो इस वीडियो को ज़रूर अप्रिशिएट करेंगे। तो खैर coming back to the plot line obviously ये तो खैर पहले तो जोया के कैरेक्टर पे शक होता है, लेकिन आगे जाके और फिर जैसी ये कहानी उभर के आती है जिसके अंदर मैं कहूँगा जो हमारे टाइगर है उन्हें Pakistan में बंदी बना लिया गया है। ऑब्वियसली 14 अगस्त जो Pakistan का इंडिपेंडेंस डे है उन्हें उस उस दिन फांसी की सजा दिया दी जाएगी। Obviously not just for spying but for anti Pakistan activities. लेकिन साथ ही साथ उस दिन हमारे टाइगर के ऊपर एक बहुत बड़ा आरोप लगने वाला है और वो ये है कि उन्होंने Pakistan के आज़ादी दिवस के दिन Pakistani prime minister Nasreen Irani, that's played by 90s actor Simran, उनकी भी हत्या वो करने वाले हैं। अब खैर वास्तविक जीवन में तो ये असंभव है और भगवान ना करे यदि ऐसा कुछ हो जाए तो जाहिर है फिर तो जो इंडिया Pakistan हुआ बोथ न्यूक्लियर आर्म स्टेट्स वो तो फिर वॉर की वॉर पे आ ही जाएंगे। बट अब खैर ये कहूँगा यहाँ जो ये मास्टर प्लान है ये है दरअसल आतिश रहमान इमरान हाशमी जो इस ऑब्वियसली फिल्म के जो मुख्य विलन है, वो एक टाइम पर Pakistan के आर्मी ऑफिसर थे ऑब्वियसली, लेकिन in the past he try to disrupt India Pakistan peace process और जिसके अंदर जिसके लिए उन्हें ऑब्वियसली कोर्ट मार्शल किया गया और जेल में डाल दिया गया। लेकिन एज ऑलवेज विद Pakistan वो अपने मिलिट्री ऑफिसर जो होते हैं उन्हें वो सिर्फ एक पब्लिकली आई थिंक दिखावा होता है, बट वो अक्सर अपने रोग एलिमेंट्स को सपोर्ट ही करते हैं। तो खैर लेकिन फिर भी ये आतिश रहमान का मास्टर प्लान है। अब जाहिर है क्योंकि ये फिल्म है तो यहाँ पे तो हमेशा अच्छाई की जीत होगी बुराई पे, और एंड में जाके हमारे टाइगर जोया और कुछ इंडियन एजेंट्स एक आध and even other Pakistani agents, मैं यहाँ क्लियर कर देता हूँ, they in their personal capacity, I repeat in their personal capacity save Pakistani prime minister and obviously save the day. खैर उससे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट ये फिल्म का जो मेरे ख्याल से संदेशा है towards Pakistan, this film tries to send the message of democracy in a in an Islamic country like Pakistan, जो ऑब्वियसली जो पूरी दुनिया जानती है कि सालों से तो खैर वो वहां पे तो खैर डेमोक्रेसी सिर्फ नाम की है, बट एक्चुअली में तो वो एक मिलिट्री रूल्ड स्टेट है।
तो खैर, अब क्या Pakistan के अंदर यू नो Pakistan में एक डेमोक्रेसी का मैसेज पहुंचाना क्या वो गलत है? क्या वो pro-Pakistan है? डेफिनेटली वो pro-Pakistan है, but that's also I would say that you know truly democratic Pakistan जहाँ पे सिविलियन गवर्नमेंट पावर में हो और वो फैसले ले, तो ideally that should work in India favour. लेकिन अगर आप इतिहास देखें कि जब जुल्फी, खासकर जो जुल्फी अली कर भुट्टो, जब उनकी सरकार थी, वो एक सिविलियन गवर्नमेंट थी सेवेंटीज में, और उनका तो खैर जुल्फिकार भुट्टो ने फेमसली कहा था कि हम घास खा लेंगे लेकिन we will become a nuclear state. अब दुर्भाग्य से सालों के बाद Pakistan became a nuclear state, लेकिन आज अब, अब उसकी अगर आप दशा देखें, खासकर वो जो इकोनॉमिक क्राइसिस में जहाँ पे खाने पीने की उनके लाले पड़ गए, क्योंकि जाहिर है फूड के दाम बहुत आसमान छू रहे हैं, तो वो तो खैर जुल्फिकार अली भुट्टो की बात तकरीबन आज सच हुई है। आई थिंक एक चीज़ और है कि भारत में भी इस चीज़ को लेके एक सवाल रहता है कि क्या एक स्टेबल Pakistan वो भारत के हित में रहेगा। ऑब्वियसली जो अमन चाहते हैं, जैसे मेरे जैसे लोग हैं, नॉट जस्ट इंडिया Pakistan, हम तो यही चाहेंगे कि पूरी दुनिया में अमन हो, जो कॉन्फ्लिक्ट है लोग मिल बैठ के डायलॉग के थ्रू उसे रिजॉल्व करें। लेकिन अगर आप इतिहास उठा के देखें कि एक स्टेबल, जब जब Pakistan स्टेबल रहा है तब तो उसने शायद जो उसकी एंटी इंडिया एक्टिविटीज है उसमें तो और उसने उसे और बढ़ाया है। तो खैर ये तो एक डिबेट, ये एक अलग डिबेट है मेरे आ, मेरे ख्याल से। बट Tiger 3 एक pro Pakistan film, I don't think it's pro Pakistan, it is pro humanity है। बिकॉज वो ऑब्वियसली और इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि the film basically calls out the real villain, जो ऑब्वियसली पूरी दुनिया जानती है, जो कि Pakistan आर्म्ड फोर्सेस है, उनकी ISI, and obviously they are support to the vast network, to the vast terror network. इसका जो इसका मुख्य प्लॉट है Tiger 3 का, कि कैसे एक इंडियन एजेंट वो पाकिस्तानी एजेंट और कुछ और एक आध इंडियन और एक आध पाकिस्तानी एजेंट के साथ मिलके वो पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर नसरीन ईरानी Simran उनकी जान Pakistan के पीएम हाउस में एंड में बचाते हैं। खैर यहाँ जो ऑब्वियसली पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर का जो कैरेक्टर नेम है नसरीन ईरानी, अब ये ईरानी जो शब्द है ये आपको शायद इतना सुनने को नहीं मिलेगा, specially in the top circle, political circles of Pakistan. एक तो ऑब्वियसली जो ईरानी शब्द है, एंड ईरान क्या है, वो एक शिया नेशन है, और Pakistan क्या है, it's a largely it's an Islamic country dominated by Sunni Muslims. अब uh, शायद कहीं ना कहीं मेरे ख्याल से आदित्य प्रोड्यूसर आदित्य चोपड़ा, डायरेक्टर Maneesh Sharma और जो स्क्रीन पे राइटर है Shridhar Raghavan, शायद उनकी एक प्रयास है Pakistan के अंदर ना सिर्फ एक जमहूरियत लाने का, बल्कि बट ऑल्सो टू शो कि देखिए ये जो नाम है ये एक शायद एक माइनॉरिटी भी हो सकता है, अल्पसंख्यक, and Pakistan and minor how it treats is minority, ये तो खैर वास्तविक जीवन में तो ये तो पूरी दुनिया को पता ही है। बट वही है कि ये ईरानी जो नेम है, I think it's uncommon for I would say in Pakistani top Pakistani political circles. लेकिन अगर आप इतिहास देखें, जो कुछ फेमस लोग रहे हैं who have of Irani descent who are in power, जिसमें ऑब्वियसली पहले आते हैं Begum Nasreen Bhutto, who was the wife of Zulfikar Ali Bhutto and the mother to Benazir Bhutto. अब नुसरत Bhutto she was born in Iran as Nusrat Isfahani you know obviously जो ईरानी शब्द है and and obviously her daughter you know she went on to become two time prime minister of Pakistan. Obviously कुछ चीज़ों में मेरे ख्याल से ये फ़िल्म काफ़ी एग्जैजरेट करती है टुवर्ड्स द एंड जहाँ पे नसरीन ईरानी जब उन्हें असलियत का पता चलता है and after all the action slam bang action वो एक भाषण देती है अपने देश के लोगों को, जिसके अंदर वो कहती है कि हमारे भारत और Pakistan के बीच में जो असली दुश्मन है वो कोई और नहीं, बल्कि हमारी कुछ हमारे आर्मी ऑफिसर्स है, कुछ हमारी रोग आर्मी है, और वो ये तक कह देती है कि भारत से पीस पाने के लिए Pakistan is ready to cut its budget defence budget by fifty percent. You know ये ऑब्वियसली आई वुड जैसे काल्पनिक चीज़ें हैं। एंड खैर ये तो फ़िल्म है फिक्शन है। एंड uh, लेकिन uh, uh, एक चीज़ और जो मैं कहूँगा जो जहाँ पे शायद थोड़ा वायरस एग्जैजरेट कर देती है कि कैसे after all the action everything is settled तब uh, नसरीन ईरानी कुछ पाकिस्तानी बच्चों को बुलाती हैं और वो अपने म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के साथ भारत का जो राष्ट्रगीत है वो प्ले करते हैं। अब खैर you know it is far fetched लेकिन एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा अगर आपको याद हो you know कैसे कि from the seventies onward Pakistan की एस्टेब्लिशमेंट ने अपने स्कूलों में you know अपने रिलीजियस सेंटर्स में एक एंटी इंडिया नैरेटिव चला के रखा है। And I think I am sure काफ़ी दर्शकों को याद होगा कि कैसे कुछ साल पहले uh, Pakistan के स्टेट Pakistan गवर्नमेंट ने एक वीडियो एक एड फ़िल्म जारी की थी जिसके फॉर their independence जिसके अंदर छोटे छोटे Pakistan के बच्चे वो बिल्कुल एंटी इंडिया बातें कर रहे हैं कि हम यहाँ दिल्ली में फतेह पाएँगे, यहाँ खाएँगे, बिरयानी खाएँगे, ये करेंगे। अब उसका जो रिस्पॉन्स हमारी सरकार ने दिया था वो काफ़ी मच्योर था unlike obviously I would say the very naive Pakistani government. और भारत वालों ने भी एक वीडियो इसका इसका जवाब देने के लिए एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर ऑब्वियसली उसकी जो थीम थी वो थी अतिथि देवो भव। You know obviously India showed its maturity and दुख की बात है कि एक you know अफसोस की बात है कि Pakistan जैसा देश uh, वो अपने uh, वो जो नफरत फैला रहा है अपने ही पॉपुलेशन में, अपने ही बच्चों में। uh, तो खैर ये तो खैर पॉलिटिकल थी। Coming back to the film, मैं बस ये कहूँगा आई डोंट थिंक हमारी नज़र में Tiger 3 कोई pro-Pakistan फिल्म है। It is I would say pro humanity और एक अच्छा प्रयास है to tell Pakistan and to reach out to the Pakistan population की देखिए भाई, अगर आप पीस चाहते हो तो हमसे कुछ उम्मीद मत करिए। सबसे पहले आपको अपने घर में जो गलत चीजें हैं, you have to set your house in order, और जिसके जो ब्लेम जाता है वो वो सिर्फ उनकी डायरेक्टली उनकी आर्म फोर्सेस यू नो उनके ISI इंटेल नेटवर्क को है। अब जाहिर है फिर भी I think for all its good intention you know obviously it's very difficult for ultra nationalist in India and even Pakistan to make peace I would say with the plot of Tiger 3, जहाँ पे ऑब्वियसली लोग काफ़ी खफा है इस फिल्म के लिए बॉयकॉट की बात कर रहे हैं। मैं एक चीज़ कहना चाहूँगा कि वास्तविक जीवन में 2004 में पूरी दुनिया इस बात को जानती है because obviously it was well publicised कि कैसे उस समय जो भारतीय सरकार थी, जो कि बीजेपी की थी, अटल बिहारी वाजपेयी की थी, उन्होंने 2004 में एक पाकिस्तानी गवर्नमेंट और पाकिस्तानी इंटेलिजेंस को एक टिप ऑफ दिया था about the terror threat you know to the life of then Pakistani president general Pervez Musharraf, obviously जो खुद एक डिक्टेटर थे। और you know Indian tip off के बाद ऑब्वियसली उनकी जान बच गई थी। तो obviously it I would say कि इट प्रेजेंट्स द क्वेश्चन कि जब वास्तविक जीवन में uh, भारत पीछे, भारतीय गवर्नमेंट पीछे नहीं हटी to save the life of a Pakistani dictator, तो खैर अब यहाँ पे तो Yrf Maneesh Sharma and Shridhar Raghavan, उन्होंने तो कोई गुनाह नहीं किया, वो तो सिर्फ एक फिल्म के अंदर एक I would say that एक डेमोक्रेटिक इलेक्टेड या selected female Pakistani prime minister you know उनकी जान बचा रहे हैं एक फिल्म में। तो जब रियल में ये संभव है तो रियल में तो दिखाना मेरे ख्याल से कोई बुरी बात नहीं है। खैर आप क्या सोचते हैं इस विषय पे, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Until we meet again next time, thank you so much, take care.